Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट्स को। देखिए, dfccil ने दो हज़ार सोलह में इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस को ज़्यादा पूछा था और दो हज़ार अठारह में मार्केटिंग के क्वेश्चंस को ज़्यादा पूछा। तो dfccil economics and marketing जो इसका सिलेबस है वो दोनों के क्वेश्चंस को रेस कर सकता है। या तो वो दोनों के क्वेश्चंस मिक्स करके रेस कर सकता है, या फिर वो सारे क्वेश्चंस इकोनॉमिक्स के रेस करेगा या सारे क्वेश्चन मार्केटिंग के। तो जब भी हम लोग economics and marketing को पढ़ रहे हैं तो हम लोग को इकोनॉमिक्स भी कम्प्लीटली समझ के चलना है और मार्केटिंग जो हमारा एकदम इजी सा सब्जेक्ट है इसको भी बिल्कुल अच्छे से समझ के जाना है। दो हज़ार अठारह में जो भी बच्चे मार्केटिंग पढ़ के नहीं गए थे उनको पूरा का पूरा नंबर का लॉस हुआ था। तो इसलिए जो भी चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ इसमें मैं कुछ लेक्चर्स इकोनॉमिक्स के ले रहा हूँ, कुछ लेक्चर्स मार्केटिंग के ले रहा हूँ। तो आज हम लोग मार्केटिंग के कुछ चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग जानेंगे मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट्स को, उसके बाद हम लोग जानेंगे niche marketing and relationship marketing, ये दो चीज़ें क्या होती हैं या इन तरह के मार्केटिंग को हम लोग स्पेशली क्यों समझते हैं। जो अलग अलग टाइप की मार्केटिंग हम लोग सुनते हैं, डाटाबेस मार्केटिंग या क्वालिटेटिव मार्केटिंग, क्वांटिटेटिव मार्केटिंग या हमारी रेफरल वैल्यू मार्केटिंग, इस तरह की जो मार्केटिंग है वो सारी की सारी niche marketing and relationship marketing के अंदर ही आती हैं। तो ये जो दो मेजर कैटेगरी है मार्केटिंग की क्या है, इसके बाद हम लोग जानेंगे कि कस्टमर को फोकस में रखते हुए किस तरीके से मार्केटिंग स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं। जब भी कोई कंपनी मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज बनाना चाहती है तो या तो वो प्रोडक्ट ओरिएंटेड बनाएगी, या तो कस्टमर ओरिएंटेड बनाएगी, या तो मार्केट ओरिएंटेड बनाएगी। तो जो Customer Driven Marketing Strategy है वो किस तरीके से बनाई जाती है, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी होती है मार्केटिंग की जो कस्टमर को डायरेक्टली रिटेन करती है और अट्रैक्ट करती है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे monetary policy of R B I. Last video में मैंने आर बी आई के बारे में बताया था, इस वीडियो में monetary policy of R B I को डिस्कस करूंगा। आर बी आई हमारे देश की मॉनेटरी पॉलिसी को बनाती है, जिस तरीके से फिस्कल पॉलिसी को फाइनेंस मिनिस्ट्री बनाती है, उसी तरीके से जो हमारी मौद्रिक नीति है उसको हमारी आर बी आई बनाती है। तो इन सारे टॉपिक्स को आज हम लोग कवर करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। देखिए, मार्केटिंग की जो स्टार्टिंग होती है वो इसकी डिफिनीशन में छुपी हुई है। मार्केटिंग की डिफिनीशन ये कहता है कि वो सारी गतिविधि, वो सारी एक्टिविटीज़ जो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन करती है जब वो कस्टमर्स को वैल्यू प्रोवाइड करने की कोशिश करती है।
जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन कस्टमर को प्रोडक्ट देने के बजाय वो ये सोचना स्टार्ट करती है कि हम कस्टमर को वैल्यूज प्रोवाइड करें, तब वो कंपनी या वो ऑर्गेनाइजेशन मार्केटिंग स्ट्रेटजी पे काम करता है। मार्केटिंग का मतलब होता है सीधे तौर पे लोगों की ज़िंदगी में सुधार लाना। हम जब तक लोगों की ज़िंदगी में सुधार नहीं लाएंगे तब तक हम अपने आप को लॉन्ग लास्टिंग या लॉन्ग टर्म के लिए स्टैब्लिश नहीं कर सकते। अगर कोई कंपनी सिर्फ शॉर्ट टर्म गोल्स रखती है या अगर वो कंपनी चाहती है कि हम एक साल में इतनी सारी चीज़ें भेजें, तो वो कोई भी फर्जीवाड़ा कर सकती है, कोई भी ऐसी गलत चीज़ें बेच सकती है जिसको अट्रैक्टिव कस्टमर समझ के ईजिली खरीद ले, बट लास्ट में पता चले कि ऐसा कुछ था ही नहीं। सपोज आपको कोई बताए कि आप हमारी ये स्कीम खरीदो, अगर आप ये स्कीम खरीदोगे तो हम आपको दस साल में पचास करोड़ रुपए दे देंगे या एक साल में हम आपको एक करोड़ रुपए दे देंगे, तो बहुत सारे लोग उसमें आ जाएंगे, बहुत सारे लोग उसमें इन्वेस्ट कर देंगे। बट क्या होगा, वो कंपनी बाद में भाग जाएगी। तो जब वो कंपनी सेल्स के ऊपर ध्यान दे रही है जो फर्जीवाड़ा करती है, तो वो लोग सेलिंग कॉन्सेप्ट पे ध्यान दे रहे हैं। बट जो कंपनी रियल में ओरिजिनल वैल्यू की कंपनी है जिस पे लोग विश्वास करते हैं, उस कंपनी में मार्केटिंग स्ट्रेटजी के ऊपर काम किया जाता है। जिस कंपनी को भी आप आज के समय में मार्केट में जानते हैं, जिस पे भी आप विश्वास करते हैं, तो आप मान के चलिए कि उस कंपनी का कोई ना कोई मार्केटिंग स्ट्रेटजी होगी जिसकी वजह से आप पे उसने ये बिलीव बनाया है। कोई भी कंपनी, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलिए कि अगर कोई कंपनी एक फूड आइटम बनाती है, तो अगर वो फूड आइटम बहुत ही टेस्टी है तो मैक्सिमम लोग वहाँ पे उसको खाने के लिए चले आते हैं। बट मार्केटिंग स्ट्रेटजी में क्या किया जाता है, उसमें आपको ये भी बताया जाता है कि अगर आप हमारा ये आइटम खाते हैं तो आपको इतनी कैलोरी एनर्जी मिलेगी, इतना आपको पोटेशियम मिलेगा, इतना कैल्शियम मिलेगा, इतना इसमें कार्बोहाइड्रेट है, फैट इसमें बहुत ही कम है। तो इस तरीके की स्ट्रेटजी जब मार्केट में उतारी जाती हैं तो लोग जो होते हैं अलग अलग टाइप के होते हैं। कुछ लोग हेल्थ कॉन्शियस होते हैं और कुछ लोग सिर्फ फूडी होते हैं जिनको कोई भी चीज़ खाने से दिक्कत नहीं है। तो जो पहले फूडी होने की वजह से खा रहे थे, मार्केटिंग स्ट्रेटजी आने के बाद हमने अपने प्रोडक्ट के बेनिफिट को बताया और उसकी जो वैल्यू है आपके लाइफ में उसको बताया। तो इससे क्या हुआ, जो हमारे हेल्थ कॉन्शियस पीपल थे वो भी हमारे आइटम्स को खाने लगे। तो मार्केटिंग स्ट्रेटजी सीधे तौर पे सेल्स को प्रभावित करती है, बट सेलिंग जो है वो किसी भी तरीके से मार्केटिंग स्ट्रेटजी को शो नहीं कर सकता। कोई कंपनी अगर सेलिंग पर्पस पे ध्यान देती है तो कोई भी अट्रैक्टिव चीज़ दिखा सकती है, वो कुछ भी कह देगी, बट मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत ही सोच समझ की की जाती है और प्रोडक्ट में उस चीज़ की ओरिजिनलिटी या उस चीज़ की वैल्यू आपको हमेशा मिलेगी, तभी उस चीज़ को निकाला जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल माने जो हमारी दिव्य फार्मेसी है बाबा रामदेव जी की, तो दिव्य फार्मेसी क्या है, एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी रखती है जिसमें वो बताती है कि अगर आप हमारा प्रोडक्ट इस्तेमाल करेंगे और अगर आप योगा करते हैं तो आपको लाइफ में कोई भी बीमारी नहीं रहेगी और आप सौ सालों तक बिल्कुल अच्छे से रहेंगे। और बगल में अगर कोई और कंपनी है जो आयुर्वेदिक है, वो भी अपना प्रोडक्ट बेचती है, बट अगर वो कंपनी ये शो करे कि हमारा प्रोडक्ट दिव्य फार्मेसी से अच्छा है या हमारा हनी दिव्य फार्मेसी से अच्छा है क्योंकि हमारा इस इस लैब में टेस्टेड है और यहाँ का टेस्टेड नहीं है, तो ये क्या हुआ, ये एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। और जो दिव्य फार्मेसी काम कर रही है वो एक तरीके की सेलिंग स्ट्रेटजी प्लस मार्केटिंग दोनों है। बट यहाँ पे बिलीव किसका ज़्यादा होगा, उसका बिलीव ज़्यादा होगा जिसकी लैब में टेस्टिंग हो चुकी है। तो मार्केटिंग स्ट्रेटजी के लिए जब भी कोई कंपनी काम करती है तो इस तरीके की चीज़ों को लाती है जिसमें लोगों पे बिलीव आ जाए, जिससे हमारे ऊपर लोग बिलीव करने लगे। बट सेलिंग स्ट्रेटजी में सिर्फ लोगों को लुभाया जाता है, उसमें बिलीव्स पे ध्यान नहीं दिया जाता है। कुछ समय के लिए लोग उन चीज़ों को खरीद लेते हैं, बट लॉन्ग टर्म में उन चीज़ों से लोग हट जाते हैं। तो यही जो मेन चीज़ है आपको बिलीव दिलाने की दिलाने की जो प्रक्रिया है वही कहलाती है मार्केटिंग। चलिए अब हम लोग समझते हैं niche marketing and relationship marketing क्या है। देखिए, नीश मार्केटिंग का मतलब है जो भी हमारी मार्केट है, टोटल मार्केट में से अगर हम किसी भी किसी स्पेसिफिक ग्रुप को निकाल लें या हमारी कोई स्पेसिफिक ऑडियंस है जिसको हम निकाल लें और हम सिर्फ उन्हीं के लिए मार्केटिंग करें या उन्हीं के लिए काम करें। जैसे कि मान के चलिए कि जूस की कोई दुकान है या जूस की कोई कंपनी है। अब वो कंपनी पहले ऑरेंज जूस बनाती थी, एप्पल जूस बनाती थी, बहुत सारी चीज़ें बनाती थी, बट क्या है उसमें शुगर्स ऐड है, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐड है जिसकी वजह से हेल्थ कॉन्शियस पीपल उस चीज़ को नहीं पीते हैं। उनको पता है कि ये रियल जूस नहीं है और ये हमको सिर्फ नुकसान करता है, सिर्फ उसमें वैसा टेस्ट है जिसके वजह से ऐसा लगता है कि वो हमारा ऑरेंज जूस है या एप्पल जूस है। उसमें सारी चीज़ें सिर्फ उनका एक कंसंट्रेट यूज़ होता है और उसके बाद उसमें पानी मिला दिया जाता है। तो वो सारे जूस रियल जूस नहीं है। बट अगर कोई कंपनी आ जाए, वो बोले कि इस तरह के जूस तो अब मत पीजिए, हम आपके लिए एलोवेरा जूस बनाते हैं जो रियल है, बिल्कुल रियल है, और एलोवेरा जूस पीने से आपको फ़ायदा होगा, या हम हम आपके लिए बनाते हैं आंवले का जूस, या कोई ऐसा जूस बनाते हैं जो आपके हेल्थ पे फ़ायदा करेगा, आप मार्केट से खरीद सकते हैं, ईजिली उसको पी सकते हैं और ये कम्प्लीटली हेल्थ कॉन्शियस है। तो ये जो हमने किया, ये सारे जूस पीने वाले जितनी भी हमारी ऑडियंस है या जो भी हमारे कस्टमर हैं, हमने उसमें से एक स्पेसिफिक लोगों को निकाला जो हेल्थ कॉन्शियस थे और अब हमने सिर्फ उनके लिए प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट किया।
इस तरीके से क्या हुआ कि जब भी हेल्थ कॉन्शियस लोगों को जूस पीने का मन करेगा तो वो हमारे कंपनी के प्रोडक्ट को खरीदेंगे, उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होगा। हमने पहले भी मार्केट के टाइप्स में बात की है, जब भी कोई अपनी किसी भी चीज़ में मोनोपोली बना लेता है तो वहाँ पे कंपटीशन सबसे कम होता है। तो जो निश मार्केटिंग है इसका उद्देश्य यही होता है कि हम कितना ज़्यादा अपने किसी भी सेक्टर में मोनोपोली बना सकें। जैसे कि आप मान के चलिए कि हार्ले डेविडसन ये बाइक्स बनाती है, तो ये नॉर्मल बाइक्स तो नहीं बनाती कि आप इससे रेगुलरली जहां ऑफिस जाना चाहते हैं वहां जाएं, या इस तरह के लोग इस तरह की बाइक्स को नहीं खरीदते। ये सारी क्रूज बाइक्स हैं, जो भी अपने वीकेंड से पूरी तरीके से बोर हो जाता है, मंडे टू फ्राइडे की जॉब से बोर हो जाता है, वो चाहता है कि हम वीकेंड पे जाएं, कहीं ना कहीं घूमने के लिए जाएं, तो हम इस तरीके की बाइक राइडिंग करें। तो वो लोग क्या करेंगे, हार्ले डेविडसन की बाइक खरीदेंगे। अब क्रूज बाइक बनाने वाली बहुत कम कंपनियां मिलेंगी, तो हार्ले डेविडसन की बाइक सबसे अच्छी मिलेगी उनको। तो इस तरीके से हार्ले डेविडसन का पूरा फायदा किस पे हो जाएगा, जो भी ऑडियंस है, जो भी कस्टमर क्रूज बाइक्स पसंद करते हैं उस पे हो जाएगा। नीश मार्केटिंग पे फोकस करने से क्या होता है, बाद में जो बाहर की ऑडियंस है वो भी हमारे प्रोडक्ट को खरीदने लगती है। सेकंड जो टाइप है वो है रिलेशनशिप मार्केटिंग। रिलेशनशिप मार्केटिंग इस तरह की मार्केटिंग है जिसमें कंपनी कोई प्रोडक्ट को नहीं बेचती है, पहले ये काम करती है अपने कस्टमर से रिलेशंस बनाने के लिए। जैसे कि आपको कई बार कई कंपनी के एजेंट्स मिलते होंगे जो आपको सुबह शाम गुड मॉर्निंग बोलते हैं, सुबह शाम आपको नमस्ते करते हुए जाएंगे, सलाम करते हुए जाएंगे, या ये आपसे तुरंत दोस्ती बनाते हैं। किसी भी पार्टी में, किसी भी फंक्शन में, जहाँ पे भी ये लोग जाएंगे अपने बारे में बताएंगे कि मैं इस कंपनी से जुड़ा हुआ हूँ। उस वक्त ही आपको कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेचेंगे। उस वक्त ये सिर्फ इस चीज़ पे काम करते हैं कि आप इनके ऊपर एक ऐसा बिलीव करने लगे कि हम आपके पास सिर्फ प्रोडक्ट बेचने के लिए नहीं आते हैं, हम आपका ध्यान भी रखते हैं, हम आपकी लाइफ में जो भी चीज़ें हो रही हैं हम उनसे हर चीज़ों का हम आपसे रिलेशन रखते हैं, हम आपके बारे में सोचते हैं, हम आपके लाइफ को अच्छा करना चाहते हैं, इसीलिए हम आपसे रेगुलर नमस्ते करते हैं, सलाम करते हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं। तो इस तरीके से जब एजेंट्स काम करते हैं तो क्या होता है, जो भी कस्टमर उनसे जुड़ जाते हैं वो उनके ऊपर बिलीव करने लगते हैं। जैसे कि आप एक और बहुत अच्छा एग्जाम्पल लीजिए, जैसे बाबा रामदेव जी ने सबसे पहले योगा के थ्रू लोगों से रिलेशंस को मेंटेन किया। सबसे पहले उन्होंने लोगों को योगा सिखाया। उस वक्त ना तो कोई दवाई बेचते थे, ना तो कोई प्रोडक्ट बेचते थे, वो कुछ भी नहीं बेचते थे। लेकिन जब उनका रिलेशन बहुत ही अच्छे तरीके से अपने सारे जो योगा प्रैक्टिशनर्स हैं उनसे बन गया, तो उसके बाद उन्होंने धीरे धीरे अपने जो भी उनके प्रोग्राम्स होते हैं उनमें धीरे धीरे अपने किसी प्रोडक्ट के बारे में बताना स्टार्ट किया। वहाँ पे उसकी मार्केटिंग कर रहे हैं और वहाँ पे बता रहे हैं कि ये एक स्वदेशी प्रोडक्ट है, ये इसको अगर आप खरीदते हैं तो आप देश की जी डी पी में डायरेक्टली कंट्रीब्यूट करेंगे, देश की जी एन पी बढ़ती है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या एक बॉन्ड स्थापित किया जो स्वदेशी के नाम पे था। फिर इन्होंने, क्योंकि ये लोगों के लाइफ में अच्छी वैल्यू क्रिएट करते थे, वो उनको योगा सिखाते थे, उनसे एक अच्छी रिलेशनशिप बना के रखते थे। तो उसके बाद जब भी वो मार्केटिंग करते थे तो लोगों को ये विश्वास रहता है कि बाबा रामदेव कभी भी कोई गलत प्रोडक्ट नहीं बेचेंगे। तो इसकी वजह से जब भी वो कोई भी प्रोडक्ट बनाएंगे तो वो प्रोडक्ट चाहे अच्छा होगा चाहे बेकार होगा, उनको प्रोडक्ट के रिसर्च करने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनके पास एक ऐसी रिलेशनशिप है जिसमें लोग अंधे तरीके से उस प्रोडक्ट को खरीद लेंगे। देखिए, Customer Driven Marketing Strategy, इसका मतलब है कि कोई एक ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटजी जो हमेशा कस्टमर को फोकस में रख के बनाई जाए। कस्टमर को फोकस में रखने से क्या होता है कि हम डायरेक्टली कस्टमर के हर एक डिमांड को पूरी कर सकते हैं। कस्टमर हमसे जो भी चीज़ चाहेगा हम उस चीज़ को पूरा अपने तरीके से वैल्यू एडिशन के साथ कस्टमर को प्रोवाइड करेंगे। तो अगर इस तरीके की मार्केटिंग स्ट्रेटजी बनाई जाए तो हमारा कस्टमर हमेशा हमारे साथ लॉयल रहेगा और हमेशा हमारे साथ सेटिस्फाइड रहेगा। तो Customer Driven Marketing Strategy में जो सबसे पहली पॉइंट है वो है analyse your niche and create detailed buyer persona. इसका मतलब हुआ आप अपने उस चीज के स्पेशलाइजेशन को समझिए जिसमें आप काम कर सकते हैं, किस तरीके के स्पेशलाइज ग्रुप या स्पेसिफिक ग्रुप को आप टारगेट कर सकते हैं जिनके लिए आप कोई प्रोडक्ट बनाइए तो वो कस्टमर आपसे सेटिस्फाइड भी हो और आपके साथ लॉयल भी रहें। तो सबसे पहले पॉइंट यही कहती है, कस्टमर पे जाने के पहले सबसे पहले आप अपने स्पेशलाइजेशन को समझिए। जब तक आप कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं उसके पहले सबसे पहले आप अपने निश को जानिए, तभी आप उस प्रोडक्ट को बना सकते हैं। जो सेकंड पॉइंट है वो है product development strategy on customer feedback. जब आपने अपने निश को पकड़ लिया कि मैं इस चीज़ का प्रोडक्ट बना सकता हूँ, तो आप अपने प्रोडक्ट को इस तरीके से बनाइए जैसा आपको कस्टमर फीडबैक देता है। अगर आपको आपका कस्टमर बता रहा है कि आपका ये प्रोडक्ट हम चाहते हैं कि इन इन तरीके से हमको मिले, जैसे जो हार्ले डेविडसन अगर वो बाइक बना रही है तो अगर उनको कोई कस्टमर बोलता है कि हमें इतनी स्पीड की क्रूज बाइक चाहिए या माइलेज के से रिलेटेड अगर कोई चीज़ बताता है, तो आप अपने प्रोडक्ट को वैसा ही बनाइए जैसे आपकी स्पेसिफिक ऑडियंस चाहती है। इससे क्या होगा कि आपने सबसे पहले अपने पॉइंट को पकड़ लिया क्या हम प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, फिर आपने अगर उसी तरीके से प्रोडक्ट को डेवलप किया तो कस्टमर की आपके प्रोडक्ट को बाय करने की जो कैपेसिटी है वो डायरेक्टली बढ़ती जाएगी। कस्टमर आपके हमेशा सेटिस्फाइड भी हो जाएंगे, वो आपके साथ लॉयल रहेंगे और आप ही के प्रोडक्ट को खरीदेंगे। इसी तरह थर्ड पॉइंट है इन्वेस्ट इन कस्टमर सर्विस। देखिए, अगर कोई भी कंपनी प्रोडक्ट बना दी, उसने कस्टमर को प्रोडक्ट बेच दिया, अब कस्टमर वो प्रोडक्ट लेके चला गया और उसका कॉन्ट्रैक्ट अगर आपसे टूट जाए तो दोबारा जब भी आप किसी प्रोडक्ट को बेचेंगे या उनसे आप अपना कनेक्शन नहीं बना पाएंगे, तो क्या होगा, आपको कभी भी रेगुलर अपडेट नहीं मिलेगी कि हमको कस्टमर के लिए किस तरीके से काम करना चाहिए। इसीलिए अगर आप कस्टमर सर्विस में इन्वेस्ट करें, अगर आप उसमें कुछ पैसा लगाएं, आपको एक ऐसा चैनल बनाए वहाँ पे लोगों का जो कॉन्टैक्ट है वो सारी चीज़ें आप एक साथ कर सके, कोई एक ऐसा ग्रुप बना दे जिसमें सारे लोग एक साथ बात कर सकें आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड। जैसे हमारा भी यूट्यूब चैनल है, उसकी जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे हम लोग आपस में बात करते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, हम आपको जो भी सर्विसेज दे रहे हैं, हम आपसे एक ओपन चैनल में सारी चीज़ों का फीडबैक ले सकते हैं और जो भी आपको दिक्कत आ रही है वो हम जान सकते हैं। आपको कोई भी डाउट आ रहा है हम लोग समझ सकते हैं, हम उन चीज़ों को रिजॉल्व कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि हम हमेशा आपसे जुड़े रहेंगे और आपसे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है हमको जो फेस आउट करनी, जिसके लिए हम प्रोडक्ट बना रहे हैं या जो भी वीडियोस हम लोग बना रहे हैं, ये सारी चीज़ें एक बार में ख़त्म हो जाएंगी। ना आपका जो सेटिस्फैक्शन लेवल है वो कम होगा और ना तो हमको ऐसा कभी होगा कि हमको कोई स्ट्रेटजी ना मिले जिसके हिसाब से हम अपने सेल्स को बढ़ा सकें। इसी तरह जो हमारे फोर्थ पॉइंट है वो कहती है know your existing customer better than you know yourself. आपके जो भी एग्जिस्टिंग कस्टमर जो आपके पास आ चुके हैं उनको आप इतने अच्छे तरीके से जानिए जितना अच्छे तरीके से आप खुद को भी ना जानते हो। मतलब आप कंप्लीट अपना फोकस सिर्फ अपने कस्टमर को जानने में कीजिए। इससे क्या होगा कि जब आप अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर पे ध्यान देते रहेंगे तो उससे क्या आपका कस्टमर बेस हमेशा बना रहेगा। जो भी आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं प्लस जो कस्टमर ऐड होते जा रहे हैं आप उनको रेगुलरली जानिए, उनसे रिलेटेड जो भी आप बात करते हैं कस्टमर सर्विस पे, उनकी जो डाटास है उन्होंने किसने क्या कंप्लेन किया है और उसकी जो चीज़ें वो रिजॉल्व हो रही हैं कि नहीं, हमने जो भी चीज़ें अभी तक प्रोडक्ट पे लॉन्च, जो हमारा प्रोडक्ट लॉन्च किया है उसमें किस तरीके का हमारे कस्टमर ने हमको रेस्पॉन्स दिया, वो क्या हमारे प्रोडक्ट से चाहता था, इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से जानना बहुत ही ज़रूरी है। तभी आप अपने बिजनेस को एकदम अच्छे तरीके से और ग्रोथ में लेके जा सकते हैं। फिफ्थ एंड लास्ट जो हमारे पॉइंट है वो कहते हैं कि make words of mouth your main targeting force. देखिए, हर एक कंपनी अपने एडवर्टाइजमेंट को चलाती है, हर एक कंपनी टीवीज पे या अलग अलग वेबसाइट्स पे आप देखते होंगे, यूट्यूब पे हर वक्त एडवर्टाइजमेंट आता रहता है। तो ये एडवर्टाइजमेंट से तो लोगों पे प्रभाव पड़ता है, बट जो मेन प्रभाव पड़ता है किसी भी लोगों पे, वो लोगों की बोली हुई बात पे पड़ता है। जैसे आपको किसी ने कह दिया कि आप इस रेस्टोरेंट में जाइए, यहाँ पे आपको ये चीज़ बहुत ही अच्छी मिलेगी, तो अगर वो कस्टमर पहले वहाँ से आया है और उसने उस चीज़ को खाया है वहाँ पे और उसने ये कह दिया कि वहाँ की ये चीज़ बहुत ही अच्छी है, या आप कोई कपड़ा खरीदना चाहते हैं तो अगर किसी ने बता दिया कि आप इस कंपनी का ले लीजिए, ये बहुत ही अच्छा है, या कि कोई भी प्रोडक्ट आप कभी भी खरीदना चाहते हैं तो आप दो लोग से सलाह लेते हैं। हमेशा आप किसी भी ऐसे पर्सन से सलाह लेना चाहेंगे जिसको आप नॉलेजेबल मानते हैं, जो मार्केट के बारे में जानता है। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो मार्केट में फैलानी चाहिए। खुद ब खुद आप दस लोगों को खड़ा करिए, कोई भी दस आप ही के जो बंदे हैं वो मार्केट में जाके बोलेंगे किसी भी पर्सन को कि यहाँ जाके ये चीज़ खाओ या यहाँ से ये चीज़ खरीदो, तो वो क्या होगा, दूसरा पर्सन जाके तीसरे को बोलेगा और तीसरा जाके दसवें तक पहुंचाएगा। तो इसी तरीके से जो ये चेन है वो डायरेक्टली बनती जाती है। चलिए, Customer Driven Marketing Strategy को आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग समझते हैं जो Monetary Policy of R B I है वो क्या है। चलिए बच्चों, अब हम लोग देखते हैं मॉनेटरी पॉलिसी में कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो आरबीआई की मौद्रिक नीति है ये किस किस तरीके से जो हमारा पैसा है देश में उसको कंट्रोल करती है। और बैंक्स में जब भी हम लोग पैसा जमा करते हैं तो आरबीआई उस पर पूरा कंट्रोल कैसे रखती है, इस चीज़ को हम लोग समझते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ है बैंक रेट। देखिए बैंक रेट क्या है, जब भी कोई बैंक उसको पैसे की कमी पड़ गई, अब उसको अगर पैसा चाहिए अपने ऑपरेशंस को चलाने के लिए, तो उसको पैसा कौन दे सकता है? सिर्फ आरबीआई। कोई भी बैंक दूसरे बैंक से कभी भी लोन नहीं लेता है, ना तो बैंक से एक दूसरे को लोन देते हैं। उनको लोन कौन दे सकता है? सिर्फ और सिर्फ आरबीआई दे सकती है। तो आरबीआई क्या करती है, जब भी किसी बैंक को लोन देती है और उस लोन के बदले वो किसी तरह की सिक्योरिटी नहीं मांगती है कि इसको जो है आप अगर नहीं चुकता करोगे तो हम आप पे ये एक्शंस लेंगे, या अगर आप हमको इतने समय वापस नहीं करोगे तो आपका इंटरेस्ट इतना बढ़ जाएगा। इस तरीके की चीज़ें जब आरबीआई नहीं करती है, वो ईजिली बैंक को लोन दे देती है, तो वो जो पॉलिसी है उसको कहते हैं बैंक रेट। जब भी जिस इंटरेस्ट रेट पे आरबीआई बैंक को पैसा दे देती है वही होता है बैंक रेट। अब क्या होता है, इसी तरह का एक होता है रेपो रेट। रेपो रेट में भी आरबीआई बैंक को पैसा देती है, बट जब वो उस वक्त पैसा देती है रेपो रेट में, तो उस वक्त आरबीआई उसके बदले सिक्योरिटीज मांगती है। बैंक की कोई ना कोई सिक्योरिटीज, जो भी गोल्ड है बैंक के पास या किसी तरह का बॉन्ड है, वो सारी चीजें आरबीआई अपने पास रख लेगी और फिर बैंक्स को पैसा देगी। तो उस वक्त क्या होता है, रेपो रेट में कभी भी आरबीआई बिना सिक्योरिटी के पैसा नहीं देती है और ये पैसा फुली कंट्रोल जो है वो आरबीआई के पावर में होता है। बट जो बैंक रेट है वो थोड़ा बहुत पावर देता है बैंक्स को कि वो इस पैसे को जब चाहे लौटा सकें और इनको एक लॉन्ग टर्म के लिए लोन मिल जाता है। और रेपो रेट हर साल हर वक्त दिया जाता है, हर साल के लिए बैंक को पैसा मिलता है और रेपो रेट हमेशा सिक्योरिटीज के मिलने के बाद ही आरबीआई किसी बैंक को देती है। इन दोनों चीज़ को आप लोग समझे होंगे, बैंक रेट और रेपो रेट में, में क्या डिफरेंस है। इसी तरीके से जो हमारा कैश रिजर्व रेशियो है, कैश रिजर्व रेशियो क्या हो गया, जैसे किसी भी कस्टमर ने किसी बैंक में हजार करोड़ रुपए जमा किए, अब इस हजार करोड़ रुपए में से पूरा का पूरा बैंक नहीं रख सकता। क्यों नहीं रख सकता? कल को अगर वो बैंक भाग गया तो अगर वो बैंक भाग गया तो अब वो सारा का सारा पैसा देश का डूब जाएगा। वो जो हजार करोड़ रुपए सारे कस्टमर ने जमा किए थे वो सारा का सारा पैसा क्या होगा, अब वो हमारे देश से चला जाएगा, अब वो एक तरीके से वापस नहीं आ पाएगा। तो आरबीआई क्या करती है कि एक निश्चित जो पैसा है, कुछ मान के चलिए ट्वेंटी परसेंट, तो वो क्या करेगी, उस हजार करोड़ में से दो सौ करोड़ अपने पास रख लेगी और यही पैसा वो इस्तेमाल करेगी बैंक को बाद में लोन देने के लिए। तो कैश रिजर्व रेशियो जब भी आरबीआई लेती है बैंक से तो इसलिए लेती है कि जब भी वो बैंक रेट पे बैंकों को लोन देगी तो इसी पैसे से देगी और वो बहुत ही सस्ते रेट पे देगी और उसके लिए वो सिक्योरिटीज भी नहीं लेती है क्योंकि वो पैसा उन्हीं से लिया गया रहता है, इसीलिए उन्हीं को वो धीरे धीरे देती है। जो भी बैंक जितना भी अपना कैश रिजर्व रेशियो रखता है आरबीआई के पास, उतना वो आरबीआई से लोन ले सकता है। इसी तरह होता है स्टैचुरी लिक्विडिटी रेशियो। इसमें क्या होता है, जो हमारे बैंक्स होते हैं वो पैसे को जमा नहीं करते हैं, वो सिक्योरिटीज को जमा करते हैं, या वो फिर कैश को जमा करेंगे, गोल्ड को, किसी भी चीज़ को जमा कर सकते हैं, बट वो उन्हीं चीज़ों को जमा करेंगे जिनकी लिक्विडिटी ज़्यादा है। तो इन सारी तरीके से आरबीआई हमेशा सारी चीज़ों को कंट्रोल करके रखती है। इसी तरह होता है रिवर्स रेपो रेट। कई बार क्या होता है कि आरबीआई के पास ही पैसे कम पड़ जाते हैं, तब वो क्या करती है, बैंकों से पैसा वापस लेती है और बैंक को इंटरेस्ट पे करती है। तो जैसे रेपो रेट में आरबीआई बैंक को पैसा देती है किसी इंटरेस्ट में, उसी तरह रिवर्स रेपो रेट में बैंक पैसा दे देते हैं आरबीआई को। इस तरीके से क्या होगा कि जब भी आरबीआई उन पैसे को वापस करेगी तो वो इंटरेस्ट के साथ वापस करेगी और बैंकों को इससे प्रॉफिट होगा। तो इस तरीके से बैंक और आरबीआई का रिलेशनशिप हमेशा बना रहता है। यही जो सारी चीजें हैं वो आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी जो हमारे देश की इसी तरीके से कंट्रोल करती है कि हमारे बैंक कभी भी भाग ना जाए और आरबीआई का पूरा कंट्रोल उनके ऊपर रहे।
I hope ये सारे पॉइंट आप लोग को बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। सारी जो चीज़ें थी लेक्चर में मैंने एक एक करके अच्छे से समझाई हैं। आप इन सभी पॉइंट्स को बिल्कुल अच्छे से समझिए। Thank you for watching my video. इस लेक्चर से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप टेलीग्राम चैनल है कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।